Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ bread cake की ये बहुत ही शानदार क्विक एंड इजी रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है, प्लस ये मिनटों में बनकर रेडी हो जाता है। मुश्किल से 15 से 20 मिनट में यह cake बनकर रेडी हो जाता है। इस cake को देखकर कोई ये जज नहीं कर पाएगा कि ये cake आपने घर पर बनाया है। तो आइए अब बिना कोई देर किए इस डिलीशियस से cake की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. Bread cake बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए होंगे फ्रेश ब्रेड। ये मैंने 12 ब्रेड लिए हैं। ब्रेड बिल्कुल फ्रेश होनी चाहिए, वाइट कलर की। अब सबसे पहले हम ब्रेड की एजेस को अलग कर लेंगे। आप चाहें तो एक एक ब्रेड की एजेस को अलग कर सकते हैं या फिर दो तीन ब्रेड को एक साथ लेकर एक साथ उनकी एजेस को अलग कर सकते हैं, जो आपको सूट करे। ये देखिए, मैंने एक ब्रेड की एजेस को इस तरह से अलग कर लिया है। अब मैं आपको दो ब्रेड की एजेस को एक साथ अलग करना बताऊंगी। हमें दो ब्रेड एक साथ लेना है और इस तरह से नाइफ़ की हेल्प से एजेस को अलग कर देना है ब्रेड से। और इन एजेस को हमें फेंकना नहीं है, आप इन्हें रोस्ट करके चाय कॉफ़ी के साथ खा सकते हैं, ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। ये देखिए, मैंने सारी ब्रेड के एजेस को अलग कर लिया है। हमने यहाँ पर 12 ब्रेड इसलिए ली है क्योंकि हम यहाँ पर तीन लेयर बनाएंगे cake की। अब हमें लेना है एक बाउल, उसके अंदर तीन चम्मच शक्कर डालनी है। ये देखिए, मैंने इसके अंदर तीन चम्मच शक्कर डाल दी है। अब हम इसके अंदर डालेंगे लगभग एक कप के करीब जितना पानी। आधे से एक कप के करीब ही इसमें पानी लगेगा। अब हम इसे एक बार थोड़ा सा हिला लेंगे और इसे साइड में रख देंगे जब तक ये शुगर खुद ब खुद मेल्ट नहीं हो जाती। अब मैंने यहाँ पर एक बड़े से बर्तन में बहुत ही गर्म पानी लिया है। उसके ऊपर मैंने एक कांच का बर्तन रखा है। उसके अंदर मैंने तीन से चार कप के करीब डार्क कंपाउंड chocolate ली है, उसे मैंने टुकड़ों में तोड़ लिया है। और यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा दूध। हमें यहाँ पर थोड़ा सा कुनकुना दूध लेना है ताकि हमारी chocolate बहुत ही जल्दी और इजीली मेल्ट हो जाए। हालांकि हमने नीचे भी बहुत ही गर्म पानी लिया है, उसी के ऊपर हमने बर्तन को रखा है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा कुनकुना दूध ले लेंगे हम और कंटिन्यू से हिलाते रहेंगे। ये देखिए, देखते ही देखते हमारी chocolate बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और काफ़ी ग्लोसी लुक आया है इसमें। अब हम इसे साइड में रख देंगे और ये देखिए, हमारी शुगर भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ये एक इलायची का पाउडर, क्योंकि हम यहाँ पर किसी तरह का कोई एसेंस का यूज़ नहीं कर रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर एक इलायची का पाउडर डाला है।
यहाँ पर मैंने ली है Whipped cream. ये ऑलरेडी व्हिप्ड करी कुराई क्रीम है, ये मैंने बेकरी से रेडीमेड परचेस की है। आप चाहें तो इसे घर पर भी व्हिप्ड कर सकते हैं। ढाई सौ एम एल या एक लीटर का पैकेट आता है। एक लीटर के पैकेट से लगभग तीन cake बनकर रेडी हो जाते हैं। मैंने यहाँ पर व्हिप्ड करी कुराई बेकरी से परचेज़ की है ये Whipped cream. हमें इसे कुछ नहीं करना है। मैंने इसे फ्रीज़र में रखा हुआ था, मैंने इसे फ्रीज़र से अभी निकाला है। फ्रीज़र से निकालते से ही हमें इसे यूज़ करना है। हमारी chocolate सिरप भी बिल्कुल रेडी है और हमारी Whipped cream भी। मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन लिया है, उसके ऊपर हम इस तरह से प्लेट को उल्टा रख देंगे। अब हम प्लेट के ऊपर रखेंगे एक cake बोर्ड। अगर आपके पास cake बोर्ड नहीं है तो कोई बात नहीं, आप प्लेट के ऊपर फॉइल पेपर, एल्यूमिनियम का जो फॉइल पेपर होता है जिसमें हम खाना पैक करते हैं, वो अच्छे से बिछा सकते हैं। उसके ऊपर आप अपना cake बना सकते हैं। अब हम इसके ऊपर लगा देंगे थोड़ी सी Whipped cream, या फिर हमने जो chocolate घनाशे बनाया था, chocolate सिरप, वो भी लगा सकते हैं। इससे क्या होगा कि हमारे जो ब्रेड की स्लाइसेस है वो इधर उधर खिसकेगी नहीं, वो अच्छे से सेट हो जाएगा। हम यहाँ पर स्क्वायर cake बना रहे हैं, इसलिए हम चार ब्रेड को एक साथ इस तरह से रख देंगे चिपका कर, हाथ से अच्छे से सेट भी कर लेंगे इसे। उसके बाद हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे सबसे पहले ये sugar सिरप। हमें sugar सिरप बहुत ही अच्छे से लगाना है चारों तरफ, क्योंकि हमारी जो ब्रेड जो होती है वो काफ़ी ड्राई होती है और फीकी होती है। इससे इसका मॉइस्चर बरकरार रहेगा हमारी ब्रेड का, और ये खाने में बिल्कुल फीकी फीकी सी नहीं लगेगी। ये देखिए, मैंने अच्छी तरह से चारों तरफ sugar सिरप अप्लाई कर दी है। अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं ये chocolate सिरप या chocolate घनाशे। इससे हमारा cake जो है अंदर से भी चॉकलेटी लगेगा। बहुत ही अच्छे से हमें चारों तरफ फैलाते हुए chocolate सिरप को डालना है स्पून की हेल्प से, और एक और स्पून की हेल्प से या स्पेचुला की हेल्प से हमें इसको चारों तरफ स्प्रेड करना है, फैलाते हुए जाना है। ये देखिए, मेरे पास cake बनाने का कोई टूल नहीं है, इसीलिए मैं ये सारे काम स्पून या स्पेचुला की हेल्प से कर रही हूँ। अब हम थर्ड लेयर बनाएंगे Whipped cream की। हमें स्पून की हेल्प से इस तरह से Whipped cream डालते जाना है। हमें Whipped cream अच्छे से लगाना है, क्योंकि Whipped cream से ही हमारे cake का टेस्ट बैठेगा। और हमने इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए chocolate सिरप भी डाली है। एक लेयर हमने chocolate सिरप की भी बनाई है। ये देखिए, हमारी एक लेयर ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। बहुत ही अच्छे से एक छोटे से स्पेचुला या फिर जो भी आपके पास टूल हो उसकी हेल्प से आप इस तरह से अच्छे से फैला दें, अच्छे से सेट कर लें ब्रेड के ऊपर Whipped cream को।
अब हम दूसरी लेयर बनाएंगे, उसके लिए हमें वापस चार ब्रेड इसके ऊपर जमाना है और वापस हमें वही प्रोसेस रिपीट करनी है। सबसे पहले हमें शुगर सिरप अप्लाई करना है इन ब्रेड्स के ऊपर। ये देखिए, मैंने शुगर सिरप जो है बहुत अच्छे से लगा ली है। अब हम सेकंड लेयर बनाएंगे chocolate सिरप से या फिर chocolate गनाशे से। हमें ये प्रोसेस तीन बार दोहरानी है। अब हम स्पून की हेल्प से वापस अच्छे से इसे फैला लेंगे। इससे हमारा cake बहुत ही टेस्टी लगेगा और काफ़ी चॉकलेटी लगेगा और कोई खा के भी जज नहीं कर पाएगा कि ये cake आपने घर पे बनाया है। ये देखिए, मैंने chocolate सिरप भी अच्छे से लगा ली है। अब हम वापस इसके ऊपर डालेंगे Whipped cream. हमें Whipped cream फ्रीज़र से तभी निकालना है जब आप cake बनाएं, पहले से ही निकाल के नहीं रखना है, वरना हमारी Whipped cream जो है वो मेल्ट हो जाएगी। अगर आप रेडीमेड Whipped cream नहीं लाना चाहते हैं बेकरी से तो आप घर पर ही क्रीम को व्हिप्ड कर सकते हैं। मार्केट में बिना व्हिप्ड की हुई क्रीम आती है, वो थोड़ी सस्ती पड़ती है, लेकिन उसे हमें घर पर इलेक्ट्रिक बीटर की हेल्प से व्हिप्ड करना पड़ता है, वो मेरे पास नहीं है, इसलिए मैंने बेकरी से रेडीमेड Whipped cream परचेज़ की है। ये फोर्टी रुपीज़ की Whipped cream ली है मैंने, एक कोण। अब हम थर्ड लेयर भी इसी तरह से बना लेंगे। ये देखिए, ये मैंने थर्ड लेयर बना ली है। अब मैं स्पैचुला की हेल्प से बाकी बची हुई सारी Whipped cream नहीं डालूंगी, थोड़ी सी और बचा लेंगे ऊपर डेकोरेशन के लिए। सिर्फ थोड़ी सी क्रीम हमें बचा लेना है, बाकी क्रीम हमें इसके ऊपर लास्ट में अच्छे से लगाना है। सबसे ज़्यादा अच्छे से क्रीम हमें हमें ऊपर ही लगाना है। मेरे पास कोई टूल नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर ये डेबिट कार्ड ले रही हूँ, ये मेरे किसी काम का नहीं है। डेबिट कार्ड की हेल्प से मैं इसे थोड़ा फिनिशिंग टच या फिर फिनिशिंग लुक दूंगी। इसके सारे कोने, सारी एजेस को मैं अच्छे से सेट कर लूँगी। ये देखिए, हमें ये काम बहुत ही हल्के हाथ से करना है और थोड़ा फास्ट करना है, क्योंकि Whipped cream बहुत जल्दी मेल्ट होने लगती है।
ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से सेट कर लिया है, इसकी सारी एजेस को, सारे किनारों को। अब हम इसके ऊपर डालेंगे ये chocolate सिरप, जो कि पहले से थोड़ी गाढ़ी हो गई है, इसलिए हम इसके ऊपर थोड़ा सा और दूध डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि अब हम इसके ऊपर डालने वाले हैं cake के ऊपर, और cake के ऊपर हमें इतनी गाढ़ी chocolate सिरप नहीं चाहिए होती है, काफ़ी लिक्विड चाहिए होती है, बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। इस तरह से पोर करना है हमें chocolate सिरप को पूरे cake के ऊपर। ये देखिए, कुछ इस तरह से चारों तरफ chocolate सिरप को हमें डालना है। अब बहुत ही हल्के हाथ से हमें स्पून की हेल्प से इस chocolate सिरप को चारों तरफ फैलाना है अच्छे से। यह काम हमें बहुत ही हल्के हाथ से करना है, वरना हमारे cake में फिनिशिंग नहीं दिखेगी, जो ग्लोसी लुक है वो नहीं दिखेगा, क्योंकि हमारी Whipped cream ऊपर आ जाएगी अगर हम थोड़ा सा भी टाइट हाथ से करेंगे। आप स्पून की हेल्प से इस तरह से इसकी किनारों पर ड्रॉप डालें, इससे हमारा cake बहुत ही सुंदर लगेगा, बिल्कुल बेकरी जैसा। थोड़ी थोड़ी सी हमें chocolate सिरप लेते जाना है और इस तरह से स्पून की हेल्प से ड्रॉप्स डालते जाना है किनारों पर। ये देखिए, और जो एक्स्ट्रा chocolate सिरप हमारे cake बोर्ड के ऊपर या प्लेट के अंदर जो गिर गई है, उसे आप टिश्यू पेपर की हेल्प से साफ कर लें, क्लीन कर लें। अब मैंने यहाँ पर एक स्टील की ग्लास ली है, उसके अंदर मैं रखूँगी ये पॉलीथीन। आप कोई सी भी पॉलीथीन ले सकते हैं, जहाँ अगर आप दूध का पैकेट लेते हैं तो और भी बेस्ट है, क्योंकि हमें उसमें कोण बनाने में आसानी होगी। अब उसके अंदर डाल देंगे ये बची हुई Whipped cream. ये चालीस रुपये की Whipped cream से ही ये सारा काम हो रहा है और ये एक cake के लिए इनफ है। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर एक ही कोन मंगवाया था और एक ही कोन से ये cake बना रही हूँ। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा कट लगा देंगे कोन के ऊपर, और डिज़ाइन आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग आप जो भी देना चाहे वो दे सकते हैं। मैं यहाँ पर इस तरह से डिज़ाइन बनाऊंगी राउंड राउंड करते हुए, जलेबी जैसी। आप अपनी चॉइस से कुछ भी डिज़ाइन बना सकते हैं cake के ऊपर।
ये देखिए, हम पूरे cake पर इसी तरह से डिज़ाइन बना लेंगे। मैंने पूरे cake के ऊपर डिज़ाइन बना ली है। आप चाहें तो ये cake खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। घंटा भर इसे फ्रीज में रखें और इसे खा सकते हैं। थोड़ी सी और क्रीम बच गई है तो मैं इस, इसके चारों तरफ छोटे-छोटे से डॉट्स बना रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, डेकोरेशन आप अपने हिसाब से करें। मैं यहाँ पर cake डेकोरेशन के लिए थोड़े से सिल्वर कलर के मोती यूज़ कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे करें, अदरवाइज़ कोई बात नहीं। ये cake डेकोरेशन के आइटम होते हैं जो कि बेकरी पर मिल जाते हैं आसानी से। थोड़े से सिल्वर मोती मैं बीच में स्प्रिंकल कर दूंगी और एक एक मोती मैं इस तरह से ये जो वाइट वाइट हमने डिज़ाइन बनाई है उसके अंदर लगा दूंगी। इससे कि हमारा cake बहुत ही सुंदर लगेगा दिखने में। ये देखिए हमारा cake अब बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसमें और कुछ नहीं करने वाली। आप मेरी इस क्विक एंड easy cake की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारा cake कितना सुंदर लग रहा है, कितना यमी बना है cake. यह cake दिखने में और खाने में दोनों में ही बहुत टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।